कड़ी पकोड़े के बनाने के लिए में जो चीजिया दरप्यार है दो छोटे साइस की पयास अदरक लहसन का पेस्ट कमाटर सबस मिरश्च गरम साला एक चमल एक चमच खुश्पॉर्डर हाफ चमच हल्दी पॉर्डर कुटे हुवी लाल मिरच और दो चमच इसी हुवी लाल मिरच बड़ी लाइची और दार्चीनी एक कप बेसन और लस्टी इनकी मदब से हम बनाएंगे आज की मज़दार कड़ी कोड़ा की रेसिपी तो चलिए स्ट करते हैं अब हम लेंगे एक कप और और में डालेंगे प्यास को हम तब तक पकाएंगे जब तक यह नरम नहीं हो जाते है जब तक प्यास नरम होते हैं त्प्तक यह जब इस तरह से नरम हो जाएं तो इतने अधरक लसं का टेश्ट शामल करते हैं कि और तब तक इसको पकाएं तब तक के इसकी सटम नहीं हो जाती है कड़ी त्यार हो रही है कि तक कड़ी त्यार हो रही है तब तक मैंने पकोड़े बना कर त्यार कर लिए हैं देखिये जी दो खेंटे हो गया है इसको पकते हो गया और इसकी ठिकने सब चेक कीजिए इस पॉइंट पर आकर अब हम इसमें पकोड़े शामल कर देंगे जो के मैंने पहले से ही त्यार करके रखे हुए है अब हम इसमें मजीद एक चमच खुश्क धनिया गरमसाला और खुश्क मेथी जो है वो शामल कर देंगे फश्बू के लिए और टेस्ट के लिए अब हमसे सबस धनिये और सबस मिचों के साथ गाविश कर देंगे आप जब भी कड़ी बनाएं तो इसे मट्टी के हांडी में बनाएं इसमें बहुत ग्लीशियस और मज़ेदा टेस्ट होता है इसका बनिस्पतर दूस्तरी कड़ाही में बनाने से अब देखिए यह है जीस की फाइनल लुक दूआओं में याद रखिएगा और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर ले